हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं बनाने वाली हूँ गोभी का पराठा, जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। इसे मैं बिल्कुल डिफरेंट तरीके से बनाने वाली हूँ, जो आपको काफ़ी पसंद आएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। गोभी का पराठा बनाने के लिए मैं यहाँ पर एक गोभी ली हूँ। सबसे पहले हम गोभी के डंठल को काट कर निकाल देंगे। गोभी के डंठल को हमने काट कर निकाल लिया है। अब इसकी कलियों को हम अलग अलग कर लेंगे। यहाँ पर हमने गोभी की कलियों को अलग अलग कर कर इसे अच्छी तरह से धोकर साफ़ कर लिया है। यहाँ पर हमने गैस पर पानी गर्म होने के लिए रख दिया है। पानी हमारा गर्म हो चुका है। अब हम गोभी को पानी गर्म पानी के अंदर डालेंगे। अब यहीं पर मैं थोड़ा सा मटर डाल रही हूँ। आप इसे बिना मटर के भी बना सकते हैं। गोभी को गर्म पानी में डालने से गोभी में जो कीड़े होंगे वह मर जाएंगे तथा गोभी हमारी सॉफ्ट हो जाएगी। साथ ही गोभी में जो स्मेल होती है वह भी निकल जाएगी। यहाँ पर हमें गोभी को उबालना नहीं है। गोभी को हमें एक मिनट के लिए गर्म पानी में रहने देना है। एक मिनट के बाद हम गोभी को एक प्लेट में निकाल लेंगे। यहाँ पर हमने गोभी को प्लेट में निकाल लिया है। अब इसे हम ठंडा होने देंगे। यहाँ पर हमें मटर को थोड़ी देर और पका लेना है ताकि मटर हमारे जो है सॉफ्ट हो जाए। गोभी हमारी जब तक ठंडी हो रही है तब तक हम आटा गूँथ ले रहे हैं। यहाँ पर हमने सॉफ्ट आटा गूँथ कर तैयार कर लिया है। गोभी हमारी ठंडी हो चुकी है। अब इसे हम कद्दूकस कर लेंगे। यहाँ पर हमने गोभी के कलियों के साथ साथ उसके डंठल को भी कद्दूकस कर लिया है। आप चाहें तो डंठल हटा सकते हैं। गोभी को आप गर्म पानी में ज़्यादा देर तक न रखें, नहीं तो वह कद्दूकस करते वक्त गोभी जो हमारे टूटने लगेंगे और कद्दूकस करने में परेशानी होगी। यहाँ पर हमने सभी गोभी की कलियों को कद्दूकस कर लिया है। गैस पर हमने कढ़ाई चढ़ा दी है। कढ़ाई में हम थोड़ा सा तेल डालेंगे। तेल गर्म हो जाने पर हम उसमें एक हरी मिर्च डाल रहे हैं। अब यहीं पर कटा हुआ प्याज डाल रहे हैं। प्याज हमारा थोड़ा सा भुन चुका है। अब यहीं पर मैं एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल रही हूँ। अब इसे थोड़ी देर हमें भून लेंगे ताकि अदरक लहसुन का जो कच्चापन है वो ख़त्म हो जाए। अब यहीं पर मैं थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल रही हूँ। अब इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे।
अब यहीं पर हमने जो मटर बॉयल कर कर रखा था वो डाल रही हूँ। अब इसे हमें अच्छी तरह से भून लेना है। आप इसे बिना मटर के भी बना सकते हैं। अब यहीं पर मैं एक चम्मच जीरा पाउडर डाल रही हूँ। अब यहीं पर मैं आधा चम्मच धनिया पाउडर डाल रही हूँ। अब यहीं पर मैं थोड़ा सा गोल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ। अब सभी को हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। अब यहीं पर मैं लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ। आप जितना तीखा पसंद करते हैं उस हिसाब से मिर्ची डाल सकते हैं। यहीं पर मैं थोड़ा सा हींग डाल रही हूँ। हींग का स्वाद पराठे में बहुत अच्छा लगता है। अब हमें सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। अब मटर को हम पलटे की मदद से उसे अच्छी तरह से मैश कर लेंगे। अब यहीं पर मैं गोभी जो कद्दूकस कर कर रखी हूँ वो डाल रही हूँ। अब हमें इसे अच्छी तरह से मसाले में मिक्स कर लेना है। अब इसे हमें लगातार चलाते रहना है ताकि जो मसाले हमारे जो हैं कढ़ाई के तले में लगे नहीं। अब यहीं पर हम थोड़ा सा अजवाइन क्रश कर कर डालेंगे, इससे गोभी के पराठे में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अब यहीं पर मैं स्वाद अनुसार नमक डाल रही हूँ। अब हमें सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। इससे हमें लगातार चलाते रहना है। गैस का फ्लेम हमें हाई रखना है ताकि जो गोभी में जो नमी है वो सूख जाए। गोभी में नमक डालने से यह पानी छोड़ेगा। इससे हमें ड्राई होने तक भून लेना है। गैस का फ्लेम हमें हाई रखना है। हाई फ्लेम पर ही गोभी को हमें अच्छी तरह से भून लेना है। गोभी हमारी अच्छी तरह से भून चुकी है। अब यहीं पर हम धनिया पत्ता डालेंगे और धनिया पत्ता डालकर हम इसे अच्छी तरह से गोभी में मिक्स कर लेना है। अब हम गैस को बंद कर देंगे। अब इसे हम एक प्लेट में निकाल कर इसे ठंडा कर लेंगे। इस तरह से आप गोभी को भून कर अगर पराठे बनाएंगे तो गोभी के पराठे ज़्यादा टेस्टी बनेंगे। अगर आप पहली बार बना रहे हैं तो एक बार इसे इस तरह से आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा, तभी आपको स्वाद का पता चलेगा। यहाँ पर हमने गोभी के मिश्रण को एक प्लेट में निकाल लिया है। अब इसे हम ठंडा होने देंगे। अब यहाँ पर हम आटे में से एक लोई लेकर उसे रोटी के आकार का बेल लेंगे। यहाँ पर हमने आटे को रोटी के आकार का बेल लिया है। अब इसके आधे हिस्से पर हम मिश्रण को फैलाएंगे। यहाँ पर हम रोटी के आधे हिस्से पर मिश्रण फैलाकर उसे अच्छी तरह से चिपका देंगे ताकि हमारे मिश्रण जो है वह बाहर ना आए।
इसी तरह से हम बाकी पराठे को भी बनाकर तैयार कर लेंगे। पर हमने गैस पर तवा गरम होने के लिए रख दिया था। तवा हमारा गरम हो चुका है। अब इस पर हम पराठे को सेक लेंगे। एक साथ हम यहाँ पर दो दो पराठे बना रहे हैं। अब हम पराठे को अच्छी तरह से सेक लेंगे। पराठे हमारे एक साइड सेक चुके हैं। अब इसे हम पलट देंगे। अब दूसरी साइड भी हमें इसे अच्छी तरह से सेक लेना है। अब इसे हम दूसरी साइड भी पलट चुके हैं। अब यहीं पर हम घी लगाएंगे। आप यहाँ पर बटर का भी प्रयोग कर सकते हैं। अगर आपके पास घी ना हो तो इसे आप तेल से भी बना सकते हैं, पर घी से बने पराठे ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। अब इसे हमें दोनों साइड से पलट पलट कर गोल्डन ब्राउन सेक लेना है। पराठे को हमें पलट पलट कर दोनों साइड से इसे अच्छी तरह से सेक लेना है ताकि हमारे पराठे जो है कच्चे ना रहे। पराठे हमारे दोनों साइड से पककर तैयार हो चुके हैं। अब इसे हम एक प्लेट में निकाल देंगे। गोभी के पराठे हमारे बनकर तैयार है। इसे आप हरी चटनी के साथ खा सकते हैं। यह बहुत ही टेस्टी लगते हैं। इस तरह से आप पराठे बनाएंगे तो फटेंगे नहीं। अगर रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि और लोग भी इस रेसिपी का आनंद उठा सके। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक आप देखते रहें Mina ki rasoi.